शरीर पर भूत आ रहे हैं, बाहरी आत्मा का प्रभाव है। एकाएक आपके शरीर में ऐंठन होने लगती है, आपके लार गिरने लगते हैं, व्यक्ति अपने होशो हवास में नहीं रहता और घर वाले परेशान हो जाते हैं। इसके बाद दौर आता है बाबाओं का। जी हाँ, ऐसे बहुत सारे केस आज भी गांव में देखे जा रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, the healthcare today में आपका स्वागत है। आज हम इसी सब्जेक्ट पे बात करेंगे कि आखिर ये बुरी आत्मा हमें कैसे परेशान करती है, क्यों परेशान करती है और इसके इलाज क्या है। दोस्तों, कई बार आप लोगों ने देखा होगा कि आपके आसपास या गांव में ऐसी घटना होती है कि एक अच्छा खासा स्वस्थ आदमी एकाएक गिर पड़ता है, उसके शरीर में ऐंठन होने लगती है, उसके मुंह से लार गिरने लगते हैं, वो अपने होशो हवास खो बैठता है, इवन कि उसकी आंखें भी उलट जाती है। ऐसे हालात होते हैं कि कई बार यूरिन भी पास हो जाता है, घर वाले परेशान हो जाते हैं और यह जो परेशानी है वो चंद सेकंड के लिए होती है। लोग परेशान, आखिर हुआ क्यों, कैसे हुआ, कोई बीमारी नहीं, एकाएक कैसे हो गया। और इस समस्या को लेकर घर वाले किसी डॉक्टर के पास जाने के बजाय बाबाओं के पास पहुंचते हैं। कोई पूजा कराने लगता है, कोई तांत्रिक का शरण लेता है और ऐसे नंबर ऑफ केस बहुत ज़्यादा है। लेकिन सही मायने में आप इन परेशानियों को पकड़ नहीं पा रहे हैं। जी हाँ, यह जो बीमारी है इसे इंग्लिश में epilepsy बोलते हैं और हिंदी में मिर्गी बोलते हैं। कई बार लोग मानने के लिए नहीं तैयार होते हैं कि नहीं, ये मिर्गी तो हो ही नहीं सकता, लेकिन वास्तविकता यह है कि यह सिर्फ और सिर्फ मिर्गी है और इसका इलाज डॉक्टरों के पास अवेलेबल है। अब आते हैं कि आखिर ये मिर्गी होता क्यों है। अच्छा खासा चंगे थे, हेल्दी थे, कोई कह नहीं सकता कि ये बीमार होने वाले हैं, तो आखिर मिर्गी का दौरा आया कैसे, क्यों हुआ मिर्गी का दौरा? तो देखिए, मिर्गी के दौरे के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। कई बार काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में भी मिर्गी के दौरे आ जाते हैं। कई बार अगर मस्तिष्क में चोट लगा है तो उसमें भी मिर्गी का दौरा आता है। जनरली मिर्गी का दौरा जो इंटरनल रीजन है, जो मस्तिष्क की कोशिका होती है उसमें जो इलेक्ट्रिक वेव निकलता है, जो एक कोशिका से दूसरे कोशिका में ट्रांसफ़र होता है, वो अनबैलेंस हो जाता है और इस अनबैलेंस इलेक्ट्रिक वेव के कारण से व्यक्ति को मिर्गी का दौरा आता है।
इसके कई सारे और भी रीजन होते हैं कि आप काफ़ी ज़्यादा जो है सो ड्रग्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में हैं, एक्सीडेंट में किसी कारण से ब्रेन इंजरी हुई है, इसके कारण से भी मिर्गी के दौरे आते हैं। एक सवाल और भी उठता है कि बच्चों को मिर्गी का दौरा कैसे आ जाता है? जी हाँ, बच्चों को भी मिर्गी का दौरा आता है, काफ़ी छोटे-छोटे बच्चों को भी मिर्गी का दौरा आता है। तो किसी न किसी रीजन से यदि गर्भावस्था में भी बच्चे के सिर पे अगर चोट लग जाए तो उसे भी मिर्गी का दौरा आ सकता है। यदि मिर्गी का दौरा आ गया तो इमीडिएट करना क्या है? जिसमें मिर्गी का दौरा आता है तो जिस व्यक्ति को मिर्गी का दौरा आता है उससे कुछ भी नहीं पता होता, वो अपनी होशो हवास खो चुका होता है, उसकी बॉडी जो रिएक्ट कर रही है वो अनकंट्रोल होती है। तो ऐसे हालात में सबसे पहले तो आपको यह समझना होगा कि यह मिर्गी का दौरा है। इस मिर्गी के दौरे में शरीर में ऐंठन होने लगती है, हाथ शरीर में कंपन होने लगते हैं, बहुत ज़्यादा लार गिरने लगता है, व्यक्ति के आंख के जो डायरेक्शन होते हैं वो चेंज होने लगते हैं, दांत पे दांत बैठने लगता है। तो यह जो लक्षण है, अगर यह लक्षण आप किसी भी व्यक्ति को देखते हैं तो सबसे पहला काम करना है कि व्यक्ति को सुरक्षित तरीके से ज़मीन पे लिटाना है और ज़मीन पे लिटाते हुए उन्हें करवट कर देना है। करवट यानी कि एक साइड लिटाना है। इसका रीज़न यह है कि जो लार निकलता है वह लार करवट होने के कारण से बाहर निकल जाएगा। यदि आप सीधे लिटाते हैं तो वह लार जो है उसके सांस नली में जाकर अटक जाएगा, जिससे व्यक्ति की मौत हो सकती है। तो यह ध्यान रखना है कि व्यक्ति को ज़मीन पर लिटाना है ताकि उससे जो अनकंट्रोल उसके जो बॉडी रिएक्ट कर रही है, हाथ पैर फेंक रहे हैं, तो उसे चोट की संभावना कम से कम हो जाए। करवट इसलिए लिटाना है कि उसके लार सारे बाहर हो जाए, मुंह से बाहर निकल जाए। कभी भी भूल के भी उसके मुंह में उंगली या कोई हार्ड जैसे चम्मच वगैरह, बहुत सारे लोग चम्मच भी डाल देते हैं, ये ना करें। ये जो मिर्गी का दौरा है एक से दो मिनट मैक्सिमम होता है। यदि इससे ज़्यादा देर मिर्गी का दौरा रहता है तो यह आपके लिए इमरजेंसी होती है, फिर आपको इमीडिएट हॉस्पिटल जाना है। आपने सुना भी होगा, इवन कि देखा भी होगा कि कई लोग मिर्गी के दौरे के दौरान मरीज को चप्पल और जूते तक सुंघाने लगते हैं। अब ये चप्पल जूता सूंघने के बाद जो है व्यक्ति जो मरीज है वो ठीक भी हो जाता है। ये जो ठीक हो जाता है ये एक भ्रम है, क्योंकि मैंने पहले भी बताया कि ये कुछ सेकंड से लेके एक से डेढ़ मिनट, मैक्सिमम दो मिनट तक होता है।
तो जब आप चप्पल, चमड़े के चप्पल या जूते सुंघाते हैं और सुंघाते सुंघाते इस ये जो टाइमिंग है वो टाइमिंग निकल चुका होता है और व्यक्ति रिकवर कर चुका होता है, अपने होशो हवास में आ जाता है। सामने वाले को लगता है कि जूते सुंघाने के कारण से वो सही कंडीशन में आ गया। अब यदि आप बाबा के पास जाते हैं, किसी तांत्रिक के पास जाते हैं, तो ये जो स्टार्ट होता है, जब ये epilepsy का जो दौरा स्टार्ट होता है, तो इसके जो गैप हैं वो काफ़ी लंबे गैप पे आते हैं। स्टार्टिंग में कई बार हो सकता है कि आपको छः छः महीने पे भी आए, तीन महीने पे आते हैं, दो महीने पे भी आ सकते हैं। तो बाबाओं के पास जाने पे बाबाओं के भभूत और जो भी उन्होंने उपाय बताया वो आप यूज किए और फिर आपको लगा कि नहीं जी अब तो नहीं आ रहा, फिर पता चला कि तीन महीने के बाद फिर से ये के दौरे आ गए, फिर बाबाओं के पास, फिर दूसरे बाबा, फिर तीसरे बाबा। बिल्कुल ही भूल जाएं कि ये बाबाओं के कंट्रोल में है यह बीमारी, या ये कोई आत्मा का प्रभाव है, या कोई बुरी आत्मा उसे तंग कर रही है। ऐसा कहीं से नहीं है। आपको सिर्फ और सिर्फ इलाज कराना है। इस तरह के केस जब भी आते हैं तो इमीडिएट पेशेंट को कैसे केयर करना है ये मैंने बता दिया। इसके बाद आपको डॉक्टर को दिखाना है। काफ़ी कंफ्यूजन है कि जितने भी पेशेंट, देखिए जो मेट्रो सिटी में लोग रह रहे हैं, वहाँ बड़े-बड़े कॉर्पोरेट हॉस्पिटल हैं, बड़े-बड़े प्राइवेट सेंटर हैं, सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल है, वहाँ जो बीमारी है उसके सुपर स्पेशलिस्ट डॉक्टर मिल जाते हैं। लेकिन गांव में अक्सर एक तो जागरूकता नहीं है, लोगों को पता नहीं है कि अगर इस तरह के दौरे आए तो किस डॉक्टर को दिखाना है। तो यह जो अगर मिर्गी का दौरा आता है, जो epilepsy है, इस तरह का अगर केस आपके जानने वालों के साथ हो रहा है तो आप सीधा न्यूरोलॉजिस्ट को दिखाएंगे। न्यूरोलॉजिस्ट सबसे बेहतरीन इलाज वही कर सकते हैं। देखिए, एमडी मेडिसिन हो सकता है कि वो तत्काल राहत देने के लिए कुछ ना कुछ मेडिसिन वो भी लिख देंगे। जो डॉक्टर कम्युनिटी है उसमें जो हालात हैं, चाहे केस उनका हो ना हो, वो आपका इलाज करते रहेंगे, करते रहेंगे। जब उन्हें लगेगा कि नहीं जी अब हमारे कंट्रोल में बिल्कुल नहीं है हालात, फिर वो भेजते हैं दूसरी जगह। ये होना नहीं चाहिए। आपके पास जानकारी का अभाव है जिसके कारण आप सही डॉक्टर तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। तो ऐसे हालात में जान लें कि अगर मिर्गी का दौरा आता है तो आपके डॉक्टर सिर्फ और सिर्फ न्यूरोलॉजिस्ट हो सकते हैं। बहुत हद तक न्यूरोसर्जन भी देखते हैं, लेकिन न्यूरोसर्जन की ज़रूरत तब पड़ती है जब ब्रेन की सर्जरी करने की नौबत आती है, उस वक्त न्यूरोसर्जन का रोल आता है। लेकिन यदि मेडिकल मैनेजमेंट हो, यानी कि मेडिसिन से इलाज करना है, तो उसमें सिर्फ और सिर्फ न्यूरोलॉजिस्ट का रोल होता है।
तो आप पता करें कि आपके आसपास या आपके पास के जो शहर हैं वहाँ पे न्यूरोलॉजिस्ट कौन है और न्यूरोलॉजिस्ट को जाकर दिखाएं। न्यूरोलॉजिस्ट को दिखाने से होगा क्या कि मरीज के जो दौरे आते हैं वो आना बंद हो जाएगा। यदि आप मेडिसिन स्टार्ट कर दिए तो दौरा आना बंद हो जाएगा। यदि आप डॉक्टर को नहीं दिखाते हैं, आप जो भी वैकल्पिक चिकित्सा है या वैकल्पिक जो भी तरीका है वो आजमाते रहते हैं, तो ऐसे स्थिति में जो दौरे आ रहे हैं, सपोज तीन महीने के गैप पे आ रहे हैं, वो दौरे का जो गैप का ड्यूरेशन है वो कम होता चला जाएगा। तीन महीने से वो दो महीने पे आ जाएगा, महीने दिन पे आ जाएगा, इवन कि हर सप्ताह आने लगेगा। यदि आपने इलाज शुरू कर दिया, मेडिसिन स्टार्ट हो गया, तो यह दौरा जो है आना बंद हो जाएगा। एक चीज़ जान ले, मिर्गी का इलाज ऐसा नहीं है कि दो चार दिन आप मेडिसिन खाएंगे और ठीक हो जाएंगे। इसके इलाज लंबे चलते हैं। कई बार मरीज़ ठीक भी हो जाता है, कई बार मरीज़ ठीक नहीं भी होता है, लेकिन उसकी जो बीमारी है वह कंट्रोल में रहती है। कंट्रोल का सेंस है कि दौरा नहीं आता है, मेडिसिन चलता रहता है, दौरा नहीं आता है। यदि आपने मेडिसिन छोड़ दिया तो दौरा आना स्टार्ट हो जाता है। सीवियर कंडीशन में ऐसा भी होता है कि सर्जरी तक की नौबत आती है, और वो सर्जरी भी ऐसा नहीं है कि सर्जरी हो गई और आपके इलाज हो गए। कई बार मेडिसिन चलाने के बाद भी दौरा कंट्रोल नहीं होता, बार बार दौरा आता रहता है। तो जनरली लगभग तीन साल जो है मेडिसिन चलाने के बाद भी अगर दौरा आ रहा है तो ऐसे स्थिति में न्यूरोलॉजिस्ट डिसाइड करते हैं कि मरीज की सर्जरी होनी है, और सर्जरी के बाद भी फिर मेडिसिन चलते रहेंगे। तो ये ध्यान रखें कि कभी भी इस मुगलाते में न रहें कि मरीज पे कोई बाहरी हवा आ चुका है या कोई जादू टोना है या कोई ऐसी बुरी आत्मा है जो परेशान कर रही है। ये कंप्लीट न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है। जनरली मरीजों का जब कॉल आता है तो काफ़ी सारे मरीज एक सवाल ज़रूर पूछते हैं, क्या गारंटी है ठीक हो जाएगा? तो एक चीज़ का हमेशा याद रखना, जितने भी अच्छे डॉक्टर हैं, जो वेल क्वालिफाइड डॉक्टर हैं, वो उनके डिक्शनरी में गारंटी नाम की चीज़ें नहीं है। गारंटी अगर आपको चाहिए तो वो रोड किनारे जो तंबू गाड़ के जो इलाज कर रहे हैं वो बेधड़क गारंटी देते हैं। लेकिन यदि आप एक वेल क्वालिफाइड डॉक्टर के पास जाएंगे, इवन कि सामान्य फीवर के लिए भी अगर जाते हैं और फीवर के लिए भी अगर उनसे पूछते हैं कि डॉक्टर साहब गारंटी है, लिख के दे दो गारंटी, वो गारंटी नहीं देंगे। मेडिकल साइंस में गारंटी नाम का वर्ड नहीं है। हर कोई जानता है कि पैरासीटामोल खा के फीवर दूर हो जाएगा, लेकिन उसके बावजूद एक अच्छे डॉक्टर आपको लिख के गारंटी वर्ड नहीं देते हैं। तो इस तरह के जो गारंटी देने वाले जो लोग होते हैं उनसे हमेशा दूर रहें, क्योंकि जैसे ही उन्होंने गारंटी देना स्टार्ट किया इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं कुछ कमी है। बेहतर होगा कि एक न्यूरोलॉजिस्ट के पास जाएं, वो बेस्ट इलाज करेंगे और ये बीमारी कंट्रोल में रहेगी और आप एक बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपको मिर्गी यानी epilepsy के रिलेटेड बहुत सारी जानकारी मिल गई होगी। इलाज संबंधित भी जानकारी हमने दे दिया है कि किन से इलाज कराना है, क्यों कराना है। यदि फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमारे नीचे दिए गए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, हम आपको रिप्लाई करेंगे। यदि आपको बेहतर न्यूरोलॉजिस्ट नहीं मिल रहे हैं तो हमारे साथ कई बेहतर न्यूरोलॉजिस्ट जुड़े हुए हैं, आप उनसे भी संपर्क कर सकते हैं। हम रखें आपका ख्याल।